नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 9, 10 और 11 अगस्त की आपकी राशि के कुम्भ राशि के महाराशि फल के बारे में। सबसे पहले दोस्तों, जिनका भी यस में बर्थडे है या मैरिज एनिवर्सरी है, आप लोगों को हमारे तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं। आप दिन दुगने रात चौगुने तरक्की करें। तो आइए इसी के साथ बात करते हैं यह समय ग्रहों की स्थिति कैसे रहेंगी, क्या क्या योग बनेंगे, इन सभी का आपके राशि पर कौन सा असर पड़ने वाला है, किन किन चीजों से आपको सावधान रहना होगा और कौन कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली साबित होंगे। यह समय आपका लव लाइफ कैसा रहेगा, स्वास्थ्य कैसा रहेगा, दोस्तों इन तीन दिनों में आपका पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, आर्थिक स्थिति और धन की स्थिति को लेकर कैसे कैसे योग बन रहे हैं, इन सभी की महत्वपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो के अंत में एक बहुत ही अच्छी उपाय हैं जिन्हें आप करके जीवन में और भी ज्यादा खुशियों को प्राप्त कर सकते हैं। आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, कुम्भ राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आपके आय के क्षेत्र में लगातार बढ़ोतरी होंगे। आपको नौकरी के क्षेत्र में व्यापार से संबंधित सभी कार्य सिद्ध होंगे। आपको अपने घर परिवार में खुशियों की प्राप्ति होंगे। आपका स्वास्थ्य भी काफी उत्तम होंगे। कोई भी जोखिम भरा कार्य करने में आपको सफलता मिलेगी। पति और पत्नी के साथ बाहर घूमने जाने का प्लान बना सकते हैं। बिजनेस के क्षेत्र में धन लाभ के नए नए अवसर भी प्राप्त होंगे। घर परिवार का माहौल बहुत ही सुख और शांति पूर्वक रहेंगे। आपके लिए आने वाला समय बहुत ही अच्छा रहने वाला है। नौकरी के क्षेत्र में आपका प्रदर्शन भी बहुत ही ज्यादा बेहतर रहेंगे। आपकी योजनाएं कारगर साबित होंगे। किसी विशेष कार्य में आपको उच्च कामयाबी की प्राप्ति होंगे। संतान पक्ष से भी आप लोगों को खुशखबरी की प्राप्ति होंगे, जिनसे आपको खुशी महसूस होंगे। आपको अपने कामकाज से संतुष्टि की प्राप्ति होंगे। आप अपने सभी योजनाओं को अपने तरीके से पूरा कर सकते हैं, जिससे आपको संतुष्टि की प्राप्ति होंगे। अचानक से धन लाभ की प्राप्ति होंगे और कार्य क्षेत्र में भी आप लोगों को बिजनेस व्यापार के क्षेत्र में अपार सफलताओं की प्राप्ति होंगे। भाग्य का साथ भी आपको मिलने वाला है। व्यापारियों को भी व्यापार व्यवसाय के क्षेत्र में अप्रत्याशित परिणामों की प्राप्ति होंगे और कुछ पुराने अटके हुए कार्य को भी आसानी से हल कर सकते हैं। आपके द्वारा किया गया कड़ी मेहनत पे रंग लाने वाली हैं। भागीदारों के सहयोग से आपको अपने कारोबार के क्षेत्र में कुछ नया बदलाव करने के मौके मिलेंगे। अचानक से लाभ की प्राप्ति होने वाली है। आने वाला समय धन कमाने के नए नए साधन को प्राप्त करवाने वाला है। आप लोगों का शुभ समय शुरू हो चुका है।
आपका कारोबार के क्षेत्र में लगातार सफलताओं को हासिल करने का मौका मिलेंगे। मित्रों, आपके जीवन में आपको धन दौलत की अपार प्राप्ति होंगी। रुपए पैसों में बढ़ोतरी हो सकती है। कार्य क्षेत्र में विशेष बड़ी खुशखबरी का आगमन हो सकते हैं। आपके सोचे हुए कार्य भी अवश्य पूरे होंगे और आप अपनी ज़िम्मेदारी को पूरा करने की विशेष कोशिश कर सकते हैं। इस समय आपको जीवन में अलग अलग क्षेत्रों से काफ़ी नई और काफ़ी खास जानकारी की प्राप्ति हो सकती है। आपको कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है, जिनसे कि पूरे परिवार में आपका खुशियाँ का माहौल रह सकता है। परिवार में आपका आपसी सहयोग बढ़ सकता है और कार्य क्षेत्र में आप किसी नए प्रोजेक्ट की शुरुआत कर सकते हैं। आपके ज़िम्मेदारी में अवश्य बढ़ोतरी होंगी। आपके सपने भी साकार हो सकते हैं। आपको जीवन में ढेर सारे धन दौलत की प्राप्ति होंगी। आपको कष्टों से मुक्ति मिल सकती है। आप बहुत ही भाग्यशाली रह सकोगे। आपको अपने जीवन में बड़ी खुशखबरी भी सुनने को मिल सकती है। आपके जीवन में आपको नई सफलताएँ मिल सकती हैं। आपको अपने सभी कार्यों में पारिवारिक सहयोग मिल सकता है। आपको बिज़नेस के व्यापार में अचानक से लाभ हो सकते हैं और सभी प्रकार के कर्जों से छुटकारा भी आसानी से मिल सकेगा। आपको अपने घर में, अपने परिवार में सबसे ज़्यादा बड़े भाई का सपोर्ट मिल सकता है, जो आपके लिए काफ़ी शुभ होंगे और आपकी ज़िम्मेदारी में बढ़ोतरी करवा सकते हैं। और कार्य क्षेत्र में आपके सोचने, समझने और कार्य करने की इच्छा शक्ति में अवश्य बढ़ोतरी होंगी। आप अपने दैनिक दिनचर्या को काफ़ी परिवर्तित करने का प्रयास कर सकते हैं और जीवन में लाभ कमाने के मौके भी प्राप्त कर सकते हैं। मित्रों, आप लोगों को बताना चाहेंगे कि आप इस समय किसी के साथ भी कोई भी गलत कामों को बढ़ावा ना दें। जीवन में लाभ कमाने के मौके भी आपको अवश्य हासिल होंगे। कार्य क्षेत्र में भी आपका सुनहरा परिवर्तन हो सकता है, जो आपकी ज़िम्मेदारी का एहसास आपको आसानी से करवा सकता है। इस समय आपको अलग अलग क्षेत्रों से नई और काफ़ी बेहतरीन जानकारी की प्राप्ति होंगी। आपको अचानक से रुपए, पैसे, मान सम्मान, इज़्ज़त, शोहरत की प्राप्ति होंगी। आप अपने परिवार वालों का सपोर्ट पा सकोगे। आपके दिमाग में, आपके बुद्धि में नई नई योजनाएँ आ सकती हैं। कार्यस्थल में उच्च अधिकारी भी आपसे प्रसन्न होंगे। जो भी कार्य आप अपनी मेहनत और लगन से करेंगे, उसमें आपको सफलता भी अवश्य प्राप्त होंगी। आपको कोई अच्छी कामयाबी मिल सकती है। नई व्यवसायिक योजनाएँ भी आपके लिए लाभदायक सिद्ध होंगी। धन कमाने का बेहतर अवसर भी आपको प्राप्त होने वाला है। कामकाज से जुड़े आपके कुछ बेहतरीन तरीके हो सकते हैं। जीवन में आप कुछ बड़े बदलाव कर सकते हैं और कुछ बड़े कार्य को करने में आप काफ़ी सक्षम हो सकते हैं। आपके दिमाग में आपको नई योजनाओं को लागू करने के मौके भी अवश्य हासिल होंगे। कार्य क्षेत्र में आपको सुनहरे और बेहतरीन परिणामों की प्राप्ति होंगी। आपके ऊपर माँ लक्ष्मी की कृपा दृष्टि बनी रहेंगी। शादीशुदा ज़िंदगी में चल रहे तनाव भी दूर हो सकते हैं। स्वास्थ्य संबंधी परेशानी से आपको छुटकारा मिल सकता है। आप अपने मनपसंद भोजन का आनंद ले सकोगे। परिवार के लोगों के साथ आप किसी धार्मिक कार्यक्रम में भाग लेने का अवसर भी प्राप्त कर सकते हैं। व्यापार, व्यवसाय से जुड़े हुए लोगों को में कुछ बदलाव करने के मौके मिल सकते हैं, जो आपके लिए काफ़ी लाभदायक सिद्ध होंगे। माता लक्ष्मी का नाम लेकर आप जो भी कार्य करेंगे, उस कार्य में आपको सफल होने से कोई भी नहीं रोक सकता।
आपको अपने घर में सबसे ज़्यादा लाइफ पार्टनर का सपोर्ट मिल सकता है। आपके शादी में आ रही सारी के सारी रुकावटें भी अवश्य दूर होंगी। ऑफ़िस में आपके काम काजों से आपको परेशानी का अंत हो सकता है और जीवन में लगातार खुशियों की प्राप्ति हो सकती है। महादेव जी की कृपा से आपके सामाजिक मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होंगी। आपका पारिवारिक जीवन भी आनंदमय और काफ़ी खुशहाल रह सकता है। आपके सभी अधूरे कामकाज भी अवश्य पूरे होंगे। आप नए वाहन खरीदने के मौके भी प्राप्त कर सकते हैं। आपको अपने व्यापार व्यवसाय में अधिक मुनाफा मिल सकता है और कोई योजना भी हाथ लग सकती है। आपके प्रेम संबंधों में मजबूती आ सकती है। माता की सेहत में सुधार आने का योग रह सकता है। आपको खान पान पर अधिक रुचि देने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। अधिकारी भी आपके कामकाजों का पूरा सहयोग दे सकते हैं। सामाजिक क्षेत्र में आपका अधिकार बढ़ सकता है। विद्यार्थी वर्ग के लोगों को शिक्षा के क्षेत्र में सफलता की प्राप्ति अवश्य होने वाली है। आपको अपनी मेहनत के अनुसार फलों की प्राप्ति होंगी। कामकाज के अच्छे नतीजे भी मिलने की वजह से आप काफ़ी खुश और तनाव मुक्त रह सकते हैं। आपके जीवन में लगातार खुशियों की प्राप्ति होने वाली है। आपके सभी कष्टों का समापन होने वाला है और शनिदेव जी की कृपा से आपके जीवन में लाभकारी परिणामों की प्राप्ति होंगी। आप अपने प्रेमी की मदद से जीवन में काम काजों को पूरा कर सकते हैं। बहस करने से बचने का प्रयास करें। लव लाइफ वालों के लिए यह समय बहुत ही अच्छा रह सकता है। आप अपने साथी के साथ समय बिताने का।